हेलो स्टूडेंट, तो हम देखने जा रहे हैं मॉडर्न फिजिक्स पार्ट टू यानी न्यूक्लियाई वाला टॉपिक। अब देखो न्यूक्लियाई से भी एक या दो प्रॉब्लम आपके एग्जाम में रहता ही रहता है हर साल, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं, बेसिक कंसेप्ट है, Concept oriented problems है और एनसीईआरटी का भी पोर्शन है। एनसीईआरटी मैंने बाइंडिंग एनर्जी वाला पोर्शन रखा है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। अब न्यूक्लियाई के अंदर सबसे पहले basics आते हैं, तो nuclear volume, nuclear density, nuclear radius, इन सब के ऊपर तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये फॉर्मूला बेस्ड काम होता है, कोई खास दिमाग इसके अंदर नहीं लगता। सेकंड सेक्शन अपना न्यूक्लियर फोर्सेस का आता है। तो न्यूक्लियर रेडियस से होता है, ये मास नंबर की पावर वन बाई थ्री के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, जहां are not constant होता है, इसकी वैल्यू 1.2 फेमटोमीटर के आसपास होती है। <coughs> अब अगर हम न्यूक्लियर वॉल्यूम निकालें तो four by three pi r cube करेंगे, क्यूब करते ही volume proportional to mass number आ जाएगा, यानी किसी भी न्यूक्लियस का वॉल्यूम ए के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और रेडियस ए की पावर वन बाई थ्री के। अच्छा, अब इस पे बेस्ड जो, अच्छा एक और चीज बता दूं फिर मैं कंसेप्ट बताता हूं। डेंसिटी अगर आप निकालोगे तो मास पर यूनिट वॉल्यूम करोगे या मास नंबर कट जाएगा और डेंसिटी किसी भी न्यूक्लियस की जो आएगी वो कांस्टेंट आएगी और उसका ऑर्डर टेन की पावर सेवनटीन किलोग्राम पर मीटर क्यूब के बराबर होता है। अब जनरली इन कंसेप्ट का यूज हम लोग एक्सप्लोजन वाले जो आपने मोमेंटम कंजर्वेशन में सीखे थे उस तरीके के कंसेप्ट में कर लेते हैं। जैसे मान लो ये न्यूक्लियाई है, ठीक है ना। अब ये न्यूक्लियाई रेस्ट पर था इनिशियली और ये दो डॉटर न्यूक्लियाई के अंदर ब्रेक हो गया, एक का नाम एक्स कर लो, एक का नाम वाई कर लो। ये इधर गया v2 की स्पीड से, ये इधर गया v1 की स्पीड से। अब हम अच्छी तरह जानते हैं एक्सप्लोजन में मोमेंटम कंजर्वेशन होता है क्योंकि इंटरनल फोर्सेस एक्ट करती हैं। तो मोमेंटम कंजर्वेशन लगाएं, इसका मास m1 ले लेते हैं, इसका मास m2 ले लेते हैं, तो यहां से हमें मिल रहा है m1 v1 बराबर m2 v2। तो जनरली इस तरीके के कंसेप्ट में आपको एप्लीकेशन देखोगे। अब मास को हम पुट करेंगे डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। अब न्यूक्लियस का मास है तो डेंसिटी तो हर जगह की सेम ही मिलेगी, वो चेंज ही नहीं होगी, चाहे यूरेनियम ले लो चाहे हीलियम ले लो, ठीक है ना। तो डेंसिटी और वॉल्यूम की जगह आ गया four by three pi r cube. अब चॉइस आपकी है, यहां पर आप मास नंबर के टर्म में भी डाल सकते हो वॉल्यूम या रेडियस के टर्म में भी, depending on the type of question, ठीक है ना। तो जैसे मैंने इसको डाला डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम की जगह मैंने कर दिया प्रोपोर्शनल टू ए, ठीक है ना। तो ए वन we one बराबर rho A two V two, proportionality constant दोनों तरफ से उड़ गया, ये भी कैंसिल हो गया। तो यहां से हम इनकी स्पीड का रेशियो निकाल सकते हैं। ये स्पीड का रेशियो मास नंबर के, ठीक है ना, रेशियो के इनवर्सली आ रहा है, यानी जिसका मास नंबर कम होगा उसकी स्पीड ज्यादा होगी, जिसका मास नंबर ज्यादा होगा उसकी स्पीड कम होगी। अब और इसको मॉडिफाई करते हैं, रेडियस के टर्म में लिखें तो मास नंबर रेडियस क्यूब के प्रोपोर्शनल है, तो ये आ जाएगा R two cube by R one cube. तो सारे के सारे प्रोपोर्शनलिटी मैंने एक जगह पे निकाल दी है, रटने की जरूरत नहीं है। एक्सप्लोजन सुनते ही आप अच्छे से जानते हो मोमेंटम कंजर्वेशन हम लगाने वाले हैं। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट इसी पे बेस्ड आपका ये प्रॉब्लम है, ठीक है ना। अब प्रॉब्लम में मेरे ख्याल से अब आपको जज करना आसान हो गया, ठीक है ना। आप आराम से जज कर सकते हो कि हमें जो रिजल्ट लगाना है वो रेडियस वाला लगाना है या मास नंबर वाला लगाना है। ये बोल रहा है nucleus split in two nuclear part having radii in the ratio, तो हमें रेडियस का रेशियो दे रखा है, their velocities are in the ratio. तो आप तो स्ट्रेट फॉरवर्ड, मतलब आप हंस हंस के प्रॉब्लम करके आ सकते हो। तो मेरे ख्याल से कंसेप्ट मैंने बता दिया। तो V one by V two equals to A two by A one equals to R two by R one का होल क्यूब, ठीक है। अब रेडियस के रेशियो का होल क्यूब और वो भी R two by R one, तो ये करेंगे तो ये आ जाएगा एट इज टू वन। तो प्रॉब्लम देख लो, सिंगल लाइन का प्रॉब्लम हो गया हमारे लिए और राइट आंसर हो गया इसका फर्स्ट वाला। तो I think अब इन प्रॉब्लम में एक्सप्लोजन में आपको दिक्कत नहीं आएगी, ये इसका सीओपी था। तो अब हम आ जाते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूक्लियर फोर्स। देखो न्यूक्लियर फोर्स की प्रॉपर्टी पर बेस्ड फैक्ट बेस्ड प्रॉब्लम रहता है, असर्शन रीजन का भी प्रॉब्लम रहता है जो बाइंडिंग एनर्जी कर्व से कनेक्ट होता है। तो इसकी प्रॉपर्टीज क्या है, इसकी प्रॉपर्टी के लिए आप ऐसे समझो, सबसे पहले मैं ये पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस डिस्टेंस का एक ग्राफ बना रहा हूं। ये ग्राफ इस तरीके का है, ये सैचुरेशन डिस्टेंस है 0.8 फेमटोमीटर। तो न्यूक्लियर फोर्सेस की प्रॉपर्टी कुछ इस तरीके से है कि ये नेचर में सबसे स्ट्रांग फोर्स होती है। तो एक सवाल था, ठीक है ना, जो मैंने बैचेस में पूछा भी था सक्षम सक्षम प्लस में, कि सबसे स्ट्रांग फोर्स कौन सी होती है, तो वो न्यूक्लियर फोर्स होती है। इसका वैल्यू चेक कर लो, 10 के पावर 38 टाइम्स ग्रेविटेशनल फोर्स से स्ट्रांग होती है, 10 की पावर 36 टाइम्स इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से स्ट्रांग होती है, ठीक है ना। तो ये काफी स्ट्रांग फोर्स होती है, नेचर की सबसे स्ट्रांग फोर्स होती है, बट इसका डीमेरिट ये है शॉर्ट रेंज होती है, ठीक है ना। तो ये फ्यू फैमटोमीटर तक ही एक्ट करती है, उसके बाद एक्ट करना बंद कर देती है, नेट फोर्स की वैल्यू जीरो हो जाती है, वो आप इस ग्राफ से देख सकते हो। तो यहाँ पर जाकर के आप देखोगे तो इसका स्लोप अगर हम बनाएँगे तो वो तकरीबन जीरो के बराबर आ जाएगा। तो कुछ फैमटोमीटर तक ही ये एक्ट करती है, उसके बाद एक्ट करना बंद कर देती है, नेट फोर्स जीरो हो जाती है। अच्छा, दूसरी प्रॉपर्टीज जो इसकी है वो कुछ इस तरीके की हैं। Nuclear forces are short range force, ये मैंने बता दिया। Nuclear forces are basically strong attractive forces but contains small component of repulsive force. अब अगर आप रिपल्सिव नेचर चेक करोगे तो 0.8 फैमटोमीटर के आगे जाकर के अगर मैं स्लोप बनाऊँ तो ये स्लोप हमारे पास D U by D R का वैल्यू पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है ना। स्लोप पॉजिटिव आने का मतलब हो गया फोर्स को अगर हम चेक करें तो फोर्स हो गई निगेटिव, यानी इस फोर्स का नेचर अट्रैक्टिव हो गया। तो 0.8 फैमटोमीटर के आगे तो ये फोर्स अट्रैक्टिव है, इसके पीछे चेक करें तो स्लोप नेगेटिव है, D U by D R negative है, ठीक है। और ये फोर्स अगर हम चेक करेंगे तो ये फोर्स हमारे पास पॉजिटिव आ जाएगी। ऐसा ही सवाल मैंने मास्टर शीट के अंदर भी रखा था, अट्रैक्टिव नेचर रिपल्सिव नेचर कहां पर होगा, तो इस रीजन में फोर्स का जो नेचर हो जाएगा वो रिपल्सिव हो जाएगा। तो न्यूक्लियर फोर्स जो होती है वो अट्रैक्टिव नेचर की भी होती है, 0.8 फैमटोमीटर के नीचे चला जाए डिस्टेंस तो रिपल्सिव नेचर की भी होती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो nuclear forces are charge independent. एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी सैचुरेटेड फोर्सेस, ये बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर है, इस पे असर्शन रीजन बहुत जोरदार बनता है। न्यू, न्यूक्लियर फोर्सेस का नेचर सैचुरेटेड होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे न्यूक्लियस, ये आगे चल के बाइंडिंग एनर्जी में हम देखेंगे, तो जैसे जैसे न्यूक्लियस का साइज हम बढ़ाते चले जाते हैं, ठीक है ना, मान लो 30 से 170 तक मास नंबर बढ़ रहा है, तो न्यूक्लियॉन्स ऐड होते चले जा रहे हैं, ठीक है, न्यूक्लियर का साइज भी बढ़ता चला जा रहा है। बट न्यूक्लियॉन न्यूक्लियॉन के बीच का जो डिस्टेंस है वो ऑलमोस्ट कांस्टेंट है। इस वजह से न्यूक्लियर फोर्स जो है साइज ऑफ न्यूक्लियस बढ़ने पर, न्यूक्लियॉन्स के और ज्यादा एंट्री करने पर भी चेंज नहीं हो रही, यानी इसका वैल्यू जो हो चुका है उस पर्टिकुलर रेंज के लिए कांस्टेंट हो चुका है। इस कांस्टेंट वैल्यू को हम सैचुरेटेड वैल्यू बोलते हैं। तो न्यूक्लियर फोर्सेस सैचुरेशन टाइप की प्रॉपर्टी भी पजेस करती हैं। इस बेसिस पर 30 से लेकर के 170 के बीच के मास नंबर के जो न्यूक्लियाई होते हैं उनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ऑलमोस्ट कांस्टेंट होती है। पॉइंट ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट असर्शन रीजन है। <coughs> अच्छा, स्पिन के ऊपर डिपेंड करती है, चार्ज के ऊपर इंडिपेंडेंट होती है, चार्ज के ऊपर इंडिपेंडेंट होती है, इसलिए हम कह सकते हैं प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में, प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच में लगने वाली न्यूक्लियर फोर्स सेम है। हाँ, नेट अलग हो जाएगी क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक भी लेनी पड़ेगी। आगे, nuclear forces are non central forces, तो एक पर्टिकुलर पॉइंट की तरफ नहीं एक्ट करती, सेंट्रल फोर्सेस नहीं होती, जबकि gravitational force, Coulomb force central forces होती हैं। तो न्यूक्लियर फोर्स सेंट्रल फोर्स नहीं होती। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आ जाता है बाइंडिंग एनर्जी कर्व। अब बाइंडिंग एनर्जी कर्व के ये दो, ये पूरा एनसीईआरटी का मैंने आपके लिए रखा हुआ है, ठीक है, और पूरा एक्सप्लेनेशन हम जो असर्शन रीजन इस रीजन इससे बनता है वो हम लोग डिटेल से देखेंगे। तो यहाँ पर दो ऑब्जर्वेशंस है। पहला ये, the binding energy per nucleon is practically constant, ठीक है ना, that is practically independent of the atomic number for nuclei in the mid range. तो यही मैं अभी थोड़ी देर पहले बात बोल रहा था, 30 से लेकर के 170 के बीच का अगर हम देखें तो 30 ये रहा और तकरीबन 170 इधर कहीं तक आ जाएगा। यहां तक का अगर हम देखें तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ऑलमोस्ट जो है वो कांस्टेंट है। अच्छा, और मैक्सिमम वैल्यू ये हमें पता ही है आयरन के लिए होती है और इसका वैल्यू 8.75 है, तो आयरन के लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा है। और क्या बोल रहा है, and has a value of 7.6 for 238। 238 तो बहुत आगे हो गया, इसका बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन 7.65 ही, 7.6 तक ही पहुंच पाया है। तो अब पहला ऑब्जर्वेशन तो ये 30 से लेकर के जो अपना 170 तक के मास न्यूक्लियाई हैं वहां तक की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्यों कांस्टेंट है, किस वजह से कांस्टेंट है, इसका रीजन हमें ढूंढना है, ठीक है ना, असर्शन रीजन जोरदार है। Next, binding energy is lower for both light nuclei and heavier nuclei. तो लाइट और हैवियर न्यूक्लियाई के लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कम होती है, तो इसकी स्टेबिलिटी भी कम होती है, तो ये किस तरीके का डिके करते हैं, दूसरा क्वेश्चन है। तो पहले क्वेश्चन का जवाब ये है कि यहां से लेकर के यहां तक, तो ये यहां पर एक्सप्लेन किया गया है, the force is attractive, we can draw some conclusion from these two observation. The force is attractive and sufficiently strong to produce binding energy of few mega electron volt per nucleon. But इससे कुछ समझ ही नहीं आया हुआ क्या। फोर्स इज अट्रैक्टिव, हम पता है न्यूक्लियर फोर्स अट्रैक्टिव होती है, few mega electron volt per nucleon की बाइंडिंग एनर्जी वो जनरेट कर, तो करे क्या इससे, इससे हमारा रीजन तो नहीं एक्सप्लेन हुआ, ये कांस्टेंट क्यों है। आगे, the constancy of the binding energy in the range is consequence of the fact nuclear force is short range. लो भाई, nuclear force short range force होती है इसलिए वो कांस्टेंट होती है, तो कांस्टेंट यही होती है, तो फिर 170 के बाद वाली क्यों नहीं होती थी, इसके पहले वाली क्यों नहीं, तो मतलब कुल मिलाकर के परफेक्ट रीजन नहीं मिल पाया। तो परफेक्ट रीजन है Nuclear forces short range forces होती हैं, बट सैचुरेशन की प्रॉपर्टी के कारण 30 से 170 के बीच के जो न्यूक्लियाई होते हैं उनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कांस्टेंट होती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है ना। सैचुरेशन की प्रॉपर्टी क्या होती थी, अभी जस्ट मैंने बताई कि इसमें न्यूक्लियस का साइज भी बढ़ता चला जाता है, न्यूक्लियॉन्स भी एंट्री लेते चले जाते हैं, बट न्यूक्लियॉन न्यूक्लियॉन के बीच का जो इफेक्टिव डिस्टेंस है वो चेंज नहीं होता। इसलिए जो न्यूक्लियर फोर्स होती है स्ट्रांग भी रहती है, पहला पॉइंट, स्ट्रांग भी रहती है बट सैचुरेटेड रहती है, यानी उसकी वैल्यू ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहती है, इसलिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन चेंज नहीं होती। अब परफेक्ट एक्सप्लेनेशन इसका मैंने आपको दिया। अब 170 के बाद क्या होता है और 30 के पहले क्या होता है, आप देख रहे हो उनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन बहुत कम है, तो इसलिए जनरली इधर वाले, ठीक है ना, ये वाले न्यूक्लियाई और इधर वाले न्यूक्लियाई ये जनरली रेडियो एक्टिव होते हैं, ठीक है ना। अब ये रेडियो एक्टिव होते हैं तो करते क्या, ये भी रेडियो एक्टिव है, तो ये रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई क्या करते हैं, ये वाले इधर वाले हैवी वाले जो न्यूक्लियाई होते हैं, ठीक है ना, ये लाइटर न्यूक्लियाई के अंदर ब्रेक होते हैं। अब पॉइंट ध्यान रखना, जो भी लाइटर न्यूक्लियाई के अंदर, जैसे मान लो एक्स है, वाई और जेड के अंदर जा रहा है, तो जो भी डॉटर न्यूक्लियाई, इनको हम डॉटर बोलते हैं, इसको पेरेंट बोलते हैं, तो जो भी डॉटर न्यूक्लियाई फॉर्म होंगे उनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पेरेंट वाले से ज्यादा मिलेगी, यानी हैवियर न्यूक्लियाई का फिजन होता है दो डॉटर न्यूक्लियाई में जिनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पेरेंट से ज्यादा होती है, तभी ये रिएक्शन पॉसिबल होती है, इसमें एनर्जी रिलीज होती है, उस पर आगे प्रॉब्लम है। सिमिलरली अब फ्यूजन में क्या होता है, यहाँ पर दो छोटे न्यूक्लियाई कंबाइन करके एक मिड रेंज न्यूक्लियाई बनाता है, ये एक्स और वाई कंबाइन करके एक मिड रेंज न्यूक्लियाई जेड बनाता है, जिसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इन दोनों से ज्यादा होती है, इसलिए इसमें एनर्जी रिलीज होती है। तो छोटे वाले फ्यूजन करते हैं, तो इधर वाले फ्यूजन करेंगे और बड़े वाले फिजन करेंगे, ठीक है ना, और बीच वाले स्टेबल रहेंगे, मजे करेंगे, <laughs> ठीक है ना। क्यों मजे करेंगे? क्योंकि यहाँ न्यूक्लियर फोर्सेस स्ट्रांग है और उनका नेचर सैचुरेटेड है। मेरे ख्याल से अब आप भी अच्छी तरह समझ गए हो कि इसका असर्शन रीजन का क्या परफेक्ट आंसर था, तो अब ये गलत नहीं होगा। चलते हैं हम लोग प्रॉब्लम के सेक्शन पर। ये कह रहा है heavy nucleus having mass number 200, तो एक हैवी न्यूक्लियस है, let's say that ये हैवी न्यूक्लियस है एक्स, और इसका मास नंबर जो हमें दे रखा है वो 200 दे रखा है। कह रहे gets disintegrated into small fragment of mass number 80 and 120। तो ये डिसइंटीग्रेट हो रहा है दो स्मॉलर फ्रेगमेंट्स में, और इनका नाम हम कर लेते हैं समथिंग वाई और जेड, और इनके मास नंबर जो हमें दे रखे हैं, ए वन कर लो इसको, ए वाई कर लो इसको, ए एक्स कर लो, हम्म। इनके मास नंबर जो हमें दे रखे हैं वो दे रखे हैं 80 और 120। ए जेड का वैल्यू हमारे पास है 120। अब ये कह रहा है binding energy per nucleon for parent atom, तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है, ठीक है ना। हमें जब भी रिएक्शन में एनर्जी निकालनी होगी टोटल बाइंडिंग एनर्जी चाहिए होगी, तो पर न्यूक्लियॉन की दे रखी है कितनी, 6.5, 6.5 एमईवी। यहां पर भी आप देखोगे तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन हमें दे रखी है, अ, 7 एमईवी, और चेक कर लो जो अभी मैंने रीजन आपको बताया था इसके अंदर बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन यहां पर भी 8 एमईवी।
कि इन दोनों की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इससे ज्यादा होगी, तभी ये रिएक्शन फीजिबल होगी, आगे अकर करेगी और इसमें एनर्जी रिलीज होगी, ठीक है ना। अब इस प्रोसीजर को आप क्या बोलोगे, हैवी न्यूक्लियाई जा रहा है दो लाइटर न्यूक्लियाई में, इसको हम बोलेंगे फिजन, ठीक है ना, यानी ये फिजन रिएक्शन है। अब यहाँ पर अगर हमें <coughs> एनर्जी रिलीज निकालना है तो बाइंडिंग एनर्जी का डिफरेंस निकालेंगे, हालाँकि ये आगे चल के आ जाएगा, इसको हम क्यू वैल्यू बोलते हैं। तो अब हमें चाहिए होगी टोटल बाइंडिंग एनर्जी। तो टोटल बाइंडिंग एनर्जी अगर हम एक्स की लिखें तो वो हो जाएगा नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन से इसको मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा 1300, 1300 एमईवी इधर की एनर्जी हो गई। इसकी बाइंडिंग एनर्जी लिखें टोटल बाइंडिंग एनर्जी वाई की, तो हमें इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये आ जाएगा 560 एमईवी, सही है। इसकी बाइंडिंग एनर्जी जेड की लिखें तो ये आ जाएगा 960 एमईवी। अब हमें चाहिए रिएक्शन के दौरान कितनी एनर्जी लिबरेट हुई, तो binding energy of product minus binding energy of reactant करेंगे तो हमारे पास एनर्जी रिलीज का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसा करने के लिए इसको हम बोलते हैं क्यू वैल्यू, हालाँकि आगे आप समझ लोगे, फिर भी मैं अभी लिख दे रहा हूँ। तो binding energy of product minus binding energy of reactant. तो सबसे पहले इसको एड अप कर लो, तो 960, 960 हुआ ना, हाँ ठीक है, 960 और 560, तो इनका सम हमारे पास आ जाएगा 2, 9 5 14 और 1 15, 1520 माइनस 1300 एमईवी। तो रिजल्ट हमारे पास आ गया 220 एमईवी, यानी इस पूरी रिएक्शन में 220 एमईवी की एनर्जी रिलीज होगी। तो राइट आंसर हमारे सामने है, राइट आंसर इसका हो गया 220 एमईवी के हिसाब से सी वाला, ठीक है ना। नेक्स्ट पर आते हैं। नेक्स्ट देखो आपका बाइंडिंग एनर्जी कर्व के ऊपर प्रॉब्लम है। हमेशा हर बार मैंने कुछ ना कुछ नया रखा है, इस बार भी फिर एक नया प्रॉब्लम है। ये क्या कह रहा है, हैवी न्यूक्लियस एक्स, तो ये है हैवी न्यूक्लियस एक्स जिसका मास नंबर 180 है आपके सामने है। Breaks into two nuclei Y and Z, तो वाई ये रहा और जेड ये रहा। अगेन चेक कर लो, फिर से मेरी वही बात ट्रू हो रही है कि अगर एक्स जो है वो वाई और जेड में जाएगा तो जिनमें भी जाएगा उनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पेरेंट वाले से ज्यादा होगी, तभी रिएक्शन अकर करेगी, उसमें एनर्जी रिलीज होगी। बार बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसमें क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है, ठीक है ना। अब अगेन हमें energy release during fission reaction निकालना है, तो सेम प्रोसीजर है, सेम प्रोसीजर के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। एक्स जो जा रहा है वो अगेन वाई और जेड में जा रहा है। अब हमें इसकी टोटल बाइंडिंग एनर्जी लिखनी पड़ेगी एक्स की। एक्स की टोटल बाइंडिंग एनर्जी लिखे तो न्यूक्लियॉन्स है 180 और इसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है 6, तो 180 इंटू 6 1080 एमईवी, ठीक है ना। और इधर साइड की अगर हम binding energy, total binding energy Y की लिखें तो नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन 140 है और पर न्यूक्लियॉन की बाइंडिंग एनर्जी हमारे पास 7 है, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा हमारे पास 980 एमईवी। इधर की बाइंडिंग एनर्जी लिखे टोटल, तो Z की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन 8 है और इसके मास नंबर यानी नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन हमें 4 दे रखे हैं, तो ये रिजल्ट हमारे पास आ जाएगा 320 एमईवी, ठीक। अब सेम कंसेप्ट हम लगाएँगे, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करते हुए चलेंगे तो हमें रिएक्शन की एनर्जी मिल जाएगी। तो क्यू वैल्यू हमारे पास आ गया, या फिर ऐसा बोला जाए एनर्जी रिलीज का वैल्यू आ गया ये प्लस ये माइनस ये, तो इन दोनों का समेशन करेंगे तो ये आ जाएगा 0, 8 और 2 10, 9 3 12 और 1 13, तो 1300 माइनस 1080, ठीक है ना। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा। अगेन फिर से कोइंसिडेंस है 220, ऐसा नहीं हमेशा 220 आता है, आ रहा है, मजे की बात है। तो 220 एमईवी की इसमें एनर्जी रिलीज होगी। तो राइट आंसर इस प्रॉब्लम का भी हमारे पास हो गया बी वाला करेक्ट। तो मेरे ख्याल से अब आप कर्व के ऊपर बेस्ड भी प्रॉब्लम कर लोगे और पर न्यूक्लियॉन से टोटल बाइंडिंग एनर्जी निकालते हुए भी प्रॉब्लम को अटेम्प्ट कर सकते हो। Concept oriented प्रॉब्लम काफी इंपॉर्टेंट थे। नेक्स्ट पर चलते हैं। तो अब हम आ जाते हैं क्यू वैल्यू। अब जैसे अभी हमने दो Numerical देखे, ये क्यू वैल्यू पर ही तो बेस्ड थे और क्या थे। तो क्यू वैल्यू क्या होती है, किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन के अंदर निकलने वाली एनर्जी या एब्जॉर्ब होने वाली। हम कैसे पता करेंगे निकली है एब्जॉर्ब हुई है? तो इसके दो क्राइटेरिया है, एक तो बाइंडिंग एनर्जी से हम डिसाइड कर सकते हैं, एक मास डिफेक्ट टेक्निक से। तो देखो अगर इधर की बाइंडिंग एनर्जी इधर की बाइंडिंग एनर्जी से ज्यादा है तो ऑब्वियसली एनर्जी निकली है, ठीक है ना, रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में गई है। इधर की बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा है और इधर की बाइंडिंग एनर्जी कम है, इसका मतलब हमें एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी। ऐसी रिएक्शन कहलाएँगी एंडोएर्जिक, और जिनमें एनर्जी निकलेगी उनको बोलेंगे एक्सोएर्जिक। ये तो था बाइंडिंग एनर्जी के टर्म में। अब मास डिफेक्ट या मास के टर्म में कैसे डिफाइन करते हैं, तो इधर का मास, ठीक है ना, यानी पेरेंट साइड वाले का मास अगर डॉटर साइड वाले के मास से ज्यादा है तो mass of reactant is greater than mass of product है, ठीक है ना। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, कुछ ना कुछ मास एनर्जी के अंदर कन्वर्ट होगा और हम ये कहेंगे कि ये रिएक्शन एक्सोएर्जिक है। सिंपल एक लाइन में बोलूं, जिधर का मास कम होगा उधर साइड पर एनर्जी होगी, ठीक है ना। अब अगर रिएक्टेंट का मास ज्यादा है, प्रोडक्ट का मास कम है, तो कहां गया, एनर्जी में चला गया, सिंपल। और अगर उल्टा हो, यानी इधर का मास ज्यादा हो, सॉरी इधर का मास कम हो और इधर का मास ज्यादा हो, तो ये रिएक्शन अपने आप तो अकर करेगी नहीं, वो जो मास डिफेक्ट है उसके करस्पॉन्डिंग आपको एनर्जी देनी पड़ेगी, रिएक्शन एक्सो हो जाएगी। ये पहचानने का तरीका होता है। <coughs> तो binding energy sorry Q value निकालने के हमारे पास दो मेथड है, वैसे तो तीन है, पहले दो मेथड देखो। तो पहला है बाइंडिंग एनर्जी मेथड, इसमें ये हम लोगों ने अभी अभी एडजस्ट किया, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट कर दिया, टोटल बाइंडिंग एनर्जी लेकर के हमारे पास क्यू वैल्यू आ गई। फिर रिएक्शन एक्सो भी हो सकती है, एंडो भी हो सकती है। अब मास डिफेक्ट से क्यू वैल्यू निकालने का तरीका ये, आपने दोनों तरफ के मासेस का डिफरेंस निकाला, ठीक है ना। अब वो देखना पड़ेगा रिएक्शन कैसी है, कहाँ का मास ज्यादा है, कहाँ का मास कम है, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, यहाँ का मास माइनस यहाँ का मास किया, तो हमें पता चला मास डिफेक्ट कितना है, कितना मास यहाँ पर कम हो गया। डेल्टा एम की वैल्यू अगर नेगेटिव आई, अब नेगेटिव आने का मतलब क्या है, ये मास कम है, ये मास ज्यादा है, तो इसका मतलब कुछ ना कुछ मास एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। तो क्यू वैल्यू हो गई, डेल्टा एम को हमने 931.5 के कन्वर्जन फैक्टर से या फिर सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर लो, तो हमारे पास क्यू वैल्यू आ जाएगी। अब यहाँ पर ये जो वैल्यू है ना, ये परेशान कर देती है, तो इसका जुगाड़ मैंने क्या दिया था कि 1000 से मल्टीप्लाई कर लो, <laughs> ठीक है ना, और 900 से कर लो, तो उसके बीच में आंसर मिलेगा और टिक कर दो। क्यों एग्जैक्ट मल्टीप्लीकेशन की जरूरत, हाँ पर ये तब जुगाड़ लगेगा जब एक ही वैल्यू आ रही हो, एक से ज्यादा आ गई तो नहीं चलेगा। दिखाऊँगा इस पे प्रॉब्लम है।
अब किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन के अंदर ये पाँच चीजें कंजर्व होती हैं। एक तो चार्ज कंजर्व, मास नहीं कंजर्व होता, ध्यान रखना, वही एनर्जी में कन्वर्ट होता है। चार्ज कंजर्वेशन, तो चार्ज कंजर्वेशन के बेसिस पर हम यहाँ पर इक्वेशन बना लेते हैं। दूसरी mass number conservation, mass number conservation के बेसिस पे हम इक्वेशन बना देते हैं, ये रिएक्शन बैलेंसिंग में काम आती है, ठीक है ना। एनर्जी कंजर्वेशन, एनर्जी आपको ये एनर्जी तो नहीं, अरे टोटल एनर्जी कंजर्वेशन, ठीक है ना। तो इधर की kinetic energy plus mass defect वाली एनर्जी प्लस इसकी kinetic energy plus mass defect वाली एनर्जी करते हुए बराबर करते हुए चलते हैं, होता है एनर्जी कंजर्वेशन। एनर्जी कंजर्वेशन। दूसरा लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन, ये हम लोगों ने देख लिया। पांचवा एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन इसके अंदर होल्ड करता है। तो कभी कोई पूछे रिएक्शन में क्या-क्या चीजें कंजर्व्ड रहती हैं, तो ये पाँच कंजर्वेशन लॉ यहाँ पर होल्ड करते हैं। नेक्स्ट, मैंने बताया था बाइंडिंग एनर्जी का एक और भी मेथड है, वो है काइनेटिक एनर्जी मेथड। अब अगर यहाँ पर इनकी काइनेटिक एनर्जी दे रखी है प्रोडक्ट और रिएक्टेंट की, तो ये माइनस करते हुए भी आप रिएक्शन की क्यू वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ, इसको मैं लिखूं क्यू वैल्यू, तो क्यू वैल्यू निकालने का हमारे पास एक और भी तरीका है, वो हो गया kinetic energy of product minus kinetic energy of reactant आप कर दो तो आपके पास क्यू वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना। अब प्रॉब्लम पर चलते हैं। तो प्रॉब्लम ये कह रहा है atomic mass of seven and fifteen. अब देखो ये साफ साफ मास डिफेक्ट पर बेस्ड प्रॉब्लम है, हाईली कैलकुलेटिव होता है, ठीक है ना, आराम से तसल्ली से करना होता है। कैसे, तो मैं करके दिखा रहा हूं। कह रहा है सेवन एंड फिफ्टीन का मास ये दे रखा है और राउंड ऑफ नहीं चलता, ठीक है ना। ऑक्सीजन का मास ये दे रखा है, minimum energy required to remove the least tightly bound proton. अब कहां होगा लीस्ट? आउटर मोस्ट शेल। तो उस प्रोटॉन को आप निकालना चाहते हो, किसमें से निकालोगे? ये इसमें जाएगा या ये इसमें जाएगा? प्रोटॉन इसमें से निकालोगे तो वन एच वन होता है, तो एटॉमिक नंबर एक से कम हो जाएगा, मास नंबर एक से कम हो जाएगा, सेवन एन फिफ्टीन बनेगा। तो पहले रिएक्शन लिखो, तो एट ओ सिक्सटीन से हमने प्रोटॉन निकाला, सेवन एन फिफ्टीन में ये कन्वर्ट हुआ, साथ में ये वन एच वन, सही है, ये पूरी रिएक्शन आ गई। अब हम यहाँ पर डेल्टा एम निकालेंगे, उसके लिए हमें मास ऑफ रिएक्टेंट चाहिए होगा और मास ऑफ प्रोडक्ट चाहिए होगा। पहले रिएक्टेंट का लिख, वैसे पहले तो किसी का भी लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो मास ऑफ रिएक्टेंट साइड हम लिखें तो ये तो fifteen point nine nine four nine one five A M U हो गया, पूरा एग्जैक्ट। आगे अब हमें प्रोडक्ट साइड का मास चाहिए, तो वो इन दोनों का जोड़ करके लिखना पड़ेगा, फिर देखना पड़ेगा किसका ज्यादा है किसका कम है। ओके, अब हम इन दोनों को एड ऑन करते हैं, तो पहले लिख लूँ मैं ढंग से, fifteen point triple zero one zero eight, ये तो हो गया अपना नाइट्रोजन का मास, और प्रोटॉन का ये दे रखा है one point double zero seven eight two five. अब इसको कर लो ऐड, तो आठ और पांच तेरह, तीन नौ सात जीरो जीरो सिक्सटीन, ठीक है ना। तो ये एएमयू में हमारे पास मास आ रहा है प्रोडक्ट साइड का। अब देखो रिएक्टेंट का जो मास है वो कम है, प्रोडक्ट का जो मास है वो ज्यादा है। इसका मतलब क्या निकला कि हमें इस रिएक्शन में एनर्जी देनी पड़ेगी, यानी प्रोटॉन अपने आप कूद के बाहर नहीं आएगा, उसे निकालने के लिए एनर्जी हमें लगानी पड़ेगी। तो ये कह रहा है, सवाल पढ़ो, मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड, तो बोल भी रहा है एनर्जी रिक्वायर्ड, ठीक है ना, तो एनर्जी इसमें रिक्वायर्ड है एनर्जी इसमें लिबरेट नहीं होगी। तो हम डेल्टा एम निकालेंगे, तो डेल्टा एम का वैल्यू हो गया इन दोनों का डिफरेंस। अब इन दोनों का अगर हम डिफरेंस ले तो वो भी हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो ये माइनस ये, तो मैं यहाँ पर तमीज से कर लूँ सब्ट्रैक्ट, वरना गड़बड़ हो जाएगी। Zero zero seven nine double three minus fifteen point nine nine four nine one five, ठीक है ना। तो ये तेरह आठ पांच तेरह, तो इधर एट आ गया, इधर वन आ गया, इधर जीरो, सात में से चार गया तीन, दस में से नौ गया एक, जीरो पॉइंट जीरो। ये एएमयू में हमारे पास मास डिफेक्ट की वैल्यू आ गई। This is the value of delta M, ठीक है ना। अब डेल्टा एम आने के बाद अब 931.5 से मल्टीप्लाई करने में स्टूडेंट और टीचर दोनों कलाबाजी खा जाते हैं और लगता है कैलकुलेटर होए तो मजा आ जाए। बट अभी भी आप क्यू वैल्यू निकालने में बच सकते हो। क्यू वैल्यू या एनर्जी एब्जॉर्ब लिखूं, रिक्वायर्ड लिखूं तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है ना। तो डेल्टा एम को ना तो मैं 931.5 से मल्टीप्लाई करने जा रहा हूं, ना पूरा प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूं, बस इसे हजार से मल्टीप्लाई करो और अंदाजा ले लो वैल्यू इससे तो कम रहेगी। तो 1000 करें तो 13.01 एमईवी से तो आंसर कम मिलेगा। अब इसमें से एलिमिनेशन टेक्निक लगाओ, 13.01 या उससे ज्यादा जो आंसर है, 13.01 भी इनफैक्ट क्यों नहीं, वो या उससे ज्यादा जो आंसर है उनको रिजेक्ट कर दो, ठीक है ना। तो 13.018 ये गायब हो गया, ये तो बहुत ही कम है, ये तो डेल्टा एम ही दे रखा है, ये आंसर हो ही नहीं सकता हमारा, ठीक है ना। Point zero one three zero one eight A M U. तो हमें पूछ रहा है minimum energy required to remove, तो ये तो एनर्जी का यूनिट ही नहीं है, तो मास डिफेक्ट का वैल्यू है, ये भी नहीं हो सकता। अब ले दे के हमारे दो ऑप्शन बचे, ठीक है, जो 13 से कम पे आ रहे हैं। अब 900 कर लो, 900 करेंगे तो ये 1.3 समथिंग हो जाएगा, 1.3 इंटू नाइन आसान है मल्टीप्लाई, 931 से तो आसान है। 1.3 इंटू नाइन करेंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नौ दो ग्यारह, यानी 11.7 से तो आंसर ज्यादा मिलेगा। अब ये देखो 11 है, ये एलिमिनेट हो गया, यानी राइट आंसर 12.13 सही है। तो ये जुगाड़ कामयाब रहता है आपके मेडिकल एग्जाम के लिए। आप 900 और 1000 के बीच में चेक कर लो कौन लाई कर। हाँ, अब भी अगर दो आते तो फिर समझ लो किस्मत खराब है, ठीक है ना, फिर तो मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा और कोई चारा नहीं है इसमें, ठीक है ना। उसमें भी क्या कर लो, ठीक है ना, बहुत ही बिल्कुल क्लोज वैल्यू है तो, तो फिर यार एग्जैक्ट नाइन थर्टी एग्जाम समझ जाओ, एग्जामिनर आपकी जान का दुश्मन है, वो चाहता है पूरा मल्टीप्लीकेशन करवाना, ठीक है ना। फिर तो 931.5 ही करना पड़ेगा और कोई हमारे पास ऑप्शन नहीं रहेगा। तो I think आपको अप्रोच समझ आ गई होगी। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पर। नेक्स्ट अब आ जाता है, ये रिएक्शन के अंदर ही चल रहे हैं अल्फा डिके। तो जैसा मैंने बताया अभी हैवियर न्यूक्लियाई जो होते हैं जिनका मास नंबर 170 के आगे होता है, तो वहां पर बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन काफी कम हो जाती है। तो ऐसे हैवियर न्यूक्लियाई फिजन रिएक्शन करते हैं या फिर ऐसे हैवियर न्यूक्लियाई खुद को स्टेबल करने के लिए अल्फा डिके करते हैं, ठीक है ना। तो हैवियर न्यूक्लियाई अल्फा डिके करते हैं, लाइटर नहीं करते। तो जिनका मास नंबर, तो जनरली ये बोला जाता है जिनका मास नंबर 210 के ज्यादा है वो अल्फा डिके करते हैं, ठीक है ना, और वो अल्फा पार्टिकल एमिट करके एक ऐसा न्यूक्लियाई बनाते हैं या series of alpha particle emit करके ऐसा न्यूक्लियाई बनाते हैं जो पेरेंट से ज्यादा स्टेबल होता है। <coughs> तो हमने एक अल्फा पार्टिकल को डिके कराया। अब यहाँ पर जनरली पूछा जाता है kinetic energy of alpha particle बता दो, काइनेटिक एनर्जी ऑफ ये बता दो। अब ये सवाल कैसे करा जाता है? सबसे पहले हम इस रिएक्शन की क्यू वैल्यू निकालेंगे। क्यू वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास वही बाइंडिंग एनर्जी टेक्निक होती है। तो हमने क्यू वैल्यू निकाला। अब ये जो क्यू वैल्यू होती है ये इन दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है in the form of kinetic energy, ठीक है ना। क्योंकि मोमेंटम कंजर्व है इसलिए हम कह सकते हैं काइनेटिक एनर्जी मास के इनवर्स रेशियो में चलेगा। मतलब इसकी काइनेटिक एनर्जी लिखते वक्त इसका मास आएगा और इसकी काइनेटिक एनर्जी लिखते वक्त इसका मास आएगा। ये डायरेक्ट टेक्निक है, इससे आप काइनेटिक एनर्जी का Numerical प्रॉब्लम सटाक से अटेम्प्ट कर सकते हो। मैंने कई बार पहले भी कराया हुआ है, ठीक है ना। तो ये काइनेटिक एनर्जी का प्रॉब्लम इसके अंदर बनता ही बनता और कुछ नहीं बनता अल्फा डीके में, यही काइनेटिक एनर्जी का Numerical आ जाएगा, अदरवाइज थ्योरी पूछ लेगा। नेक्स्ट, अब ये प्रॉब्लम देखो जो कि हमारा इसी के ऊपर बेस्ड है। ये कह रहा है nuclei X at rest undergoes alpha decay according to this equation, what fraction of energy released in the decay will be kinetic energy of alpha particle. तो कितना fraction kinetic energy of alpha particle में गया, तो हमें बेसिकली निकालना है अल्फा की kinetic energy by energy release का रेशियो। इसको हम बोलेंगे fraction of energy, uh, fraction of energy appearing in the form of kinetic energy of alpha particle. अब इसके लिए हमें kinetic energy of alpha particle लिखना पड़ेगा और उसे लिखने का सस्ता सुंदर टिकाऊ इनवर्स रेशियो ध्यान रखो। तो अल्फा की काइनेटिक एनर्जी लिखते वक्त इसका मास आएगा, अब इसका मास तो दिया नहीं, हमें लिखना पड़ेगा। अब अल्फा में ये निकला ट्वाइस एच ई फोर, तो एटॉमिक नंबर 2 से कम हो जाएगा और मास नंबर 4 से कम हो जाएगा। तो ये 232 है, 232 माइनस 4 करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा 228, तो इसका मास नंबर हो गया 228। अब इधर का एटॉमिक नंबर लिखना है, इसको बैलेंस करके लिख लो, तो Z का वैल्यू हो गया हमारा 92। बैलेंसिंग पे भी प्रॉब्लम आगे मैंने रखे हैं, मिल जाएँगे आपको। तो अब अगर हमें अल्फा की काइनेटिक एनर्जी लिखनी है तो इसका मास डिवाइडेड बाय टोटल 232, ठीक है, इनटू क्यू वैल्यू। तो फ्रैक्शन आप इजीली निकाल सकते हो कितना फ्रैक्शन टोटल का अल्फा में गया, तो that is 228 divided by 232। अब आंसर इसी तरीके से है, इसलिए हमें फर्दर डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। राइट आंसर हमारा सेकंड वाला हो गया। तो मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट आप देख रहे हो बीटा। बीटा डिके दो तरीके के होते हैं। अब ये कहां पर होते हैं, तो ये तब होते हैं जब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होते हैं, न्यूक्लियस के अंदर के जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, उनमें से किसी एक की क्वांटिटी ज्यादा हो जाए।
जैसे सपोज करो न्यूट्रॉन की क्वांटिटी न्यूक्लियस के अंदर ज्यादा हो गई एज कंपैरिजन टू प्रोटॉन, ठीक है ना। तो अब जो न्यूक्लियस के अंदर का न्यूट्रॉन है वो प्रोटॉन में जाएगा, साथ में वो इलेक्ट्रॉन रिलीज, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर नहीं होता, इस रिएक्शन में निकलता है, इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा और एक न्यूक्लियर पार्टिकल जिसका नाम होगा एंटी न्यूट्रिनो ये भी रिलीज करेगा। ये दोनों as a beam of beta minus ray बाहर की तरफ निकल जाते हैं, ठीक है ना, और न्यूक्लियस के अंदर छूटा रह जाता है प्रोटॉन। अब इस रिएक्शन में क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर का न्यूट्रॉन प्रोटॉन के अंदर कन्वर्ट हो गया, प्रोटॉन आने से क्या होगा, एटॉमिक नंबर बढ़ जाएगा, तो जो चीज ज्यादा थी वो कम वाले में कन्वर्ट हो गई, बैलेंसिंग हो जाती है। तो न्यूक्लियर रिएक्शन के अंदर इलेक्ट्रॉन और anti neutrino out of the nucleus निकलते हैं बीटा माइनस रे में, ठीक है ना। अब यहां सवाल पूछ ले, बताओ इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड में कैसे डिफ्लेक्ट होंगे, तो भाई इलेक्ट्रॉन वाला कंसेप्ट आपने लगाना है, राइट हैंड लेकर के चलो मैग्नेटिक फील्ड के लिए और इलेक्ट्रॉन के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन का फोर्स लेकर के चलो, ये सिंपल अप्रोच है इसकी। तो एटॉमिक नंबर एक से बढ़ जाता है बट मास नंबर पर कोई फर्क नहीं पड़ता इन बीटा माइनस डिके। अब हम आ जाते हैं बीटा प्लस डिके पर। ये तब होता है जब प्रोटॉन एक्सेस में हो जाते हैं न्यूक्लियस में, ठीक है ना, पूरी कहानी है। तो प्रोटॉन एक्सेस में हो जाते हैं तो न्यूक्लियस के अंदर का प्रोटॉन न्यूट्रॉन में जाता है, पॉजिट्रॉन निकलता है और साथ में एक न्यूक्लियर पार्टिकल न्यूट्रिनो निकलता है। ये ध्यान रखना, फ्री प्रोटॉन कभी भी न्यूट्रॉन में नहीं जाएगा क्योंकि इधर का मास ज्यादा है, इधर का सॉरी इधर का मास कम है, इधर का मास ज्यादा है, इसलिए एनर्जी रिक्वायर्ड है। तो कभी भी फ्री प्रोटॉन न्यूट्रॉन के अंदर नहीं जाता, फ्री न्यूट्रॉन प्रोटॉन के अंदर जा सकता है, ठीक है ना, क्योंकि इसका मास ज्यादा है और इसका मास कम है, यानी इस प्रोसीजर में एनर्जी रिलीज हो सकती है। तो फ्री न्यूट्रॉन में decay into proton but free proton can not decay, can never decay in neutron. ये पॉइंट ध्यान रखना, कंसेप्चुअल बनता है। अब इसमें क्या हुआ, जो ज्यादा था वो कम वाले में कन्वर्ट हो गया, साथ में पॉजिट्रॉन और न्यूट्रिनो निकल गया। अब फर्क क्या पड़ा, पॉजिट्रॉन निकलने से यहाँ एटॉमिक नंबर जो हुआ एक से कम हो गया, मास नंबर पर कोई फर्क नहीं पड़ा। तो बीटा प्लस डिके में एटॉमिक नंबर एक से कम हो जाता है, मास नंबर पर कोई फर्क नहीं पड़ता। ये होता है बीटा डिके टोटल, जिसमें बीटा माइनस मैंने बताया और बीटा प्लस मैंने बताया। अब अब यहां पर हम देख रहे हैं गामा डिके। गामा डिके में न्यूक्लियाई के चार्ज और मास पर कोई फर्क नहीं पड़ता। गामा डिके में क्या होता है, एक एक्साइटेड स्टेट का न्यूक्लियस ग्राउंड स्टेट में लौट करके आता है और वो यहां पर फोटोन एमिट करता है। इस फोटोन को हम गामा रेडिएशन फोटोन बोलते हैं। तो बेसिकली फोटोन का एमिशन इज गामा रेडिएशन। हमेशा ध्यान रखना, गामा डिके अल्फा और बीटा के बाद ही अकर करेगा, क्योंकि उससे निकली हुई एनर्जी से ही न्यूक्लियस एक्साइटेड स्टेट में जा सकता है, ठीक है ना, हम आप नहीं ले जा सकते। तो after alpha and beta decay gamma decay occur करेगा और उस डिके में एक्साइटेड स्टेट का न्यूक्लियस ग्राउंड स्टेट में लौट करके आएगा। क्योंकि फोटोन निकल रहा है तो एटम वाले चैप्टर में आपने रिकॉइल पढ़ा था। तो अब अगर हम यहां पर देखें तो इसका मोमेंटम और इसका मोमेंटम आपस में बराबर होगा, तो M M X V X momentum of photon, जिसको हम ई बाई सी या एच बाई लैम्डा लिख सकते हैं, यहां से हम गामा रेडिएशन फोटोन की वेवलेंथ निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से अब आपको <coughs> पूरा A to Z alpha beta और गामा डिके तक का मैंने कंसेप्ट दे दिया। अब हम चलते हैं इसके प्रॉब्लम पर, ठीक है ना। अब देखो ये बैलेंसिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इस तरीके के प्रॉब्लम भी आ जाते हैं, बट स्टूडेंट सिली मिस्टेक के चक्कर में गड़बड़ कर देता है। तो, तो ये प्रॉब्लम हमारा कह रहा है, कह रहा है आइसोटोप 92 यूरेनियम 238, ठीक है, डिके सक्सेसिवली, एक के बाद एक डिके कर रहा है, thorium, palladium, uranium, thorium, radon, ठीक है ना। तो 90 थोरियम 234, फिर जा रहा है 91 पैलेडियम 234, ओके, और फिर जा रहा है 92 यूरेनियम 234, और फिर जा रहा है 90 थोरियम 230, और फिर जा रहा है 88 रेडॉन 226। अच्छा जी, अब ये तो हो गई सीक्वेंस। अब इसमें ये जानना चाह रहा है कितने अल्फा और कितने बीटा यहां पर निकले, स्टेप बाय स्टेप बताओ। तो चलो देखते हैं। यहां एटॉमिक नंबर 2 से कम हो गया, मास नंबर 4 से कम हो गया, ऐसा अल्फा डिके में होता है, ठीक है ना। हम इन तीन दिकों को यूज करेंगे। 90 से 91 यानी एटॉमिक नंबर आप देख रहे हो एक से इंक्रीज कर गया, ठीक है ना। मास नंबर पे कोई फर्क नहीं पड़ा, ऐसा बीटा माइनस डिके पर होता है, तो ये बीटा डिके हो गया। कुछ नहीं बोला जाए तो बीटा माइनस ही लेते हुए चलते हैं। 91 से फिर 92 हो गया, यानी एटॉमिक नंबर फिर बढ़ गया एक से, तो बीटा डिके हो गया। 92 से 90 यानी एटॉमिक नंबर 2 से कम हो गया, मास नंबर 4 से, तो यहां अल्फा डिके आ गया। फिर एटॉमिक नंबर 2 से मास नंबर 4 से फिर अल्फा डिके आ गया। तो सीक्वेंस बन रहा है alpha beta beta alpha alpha, तो alpha beta beta alpha alpha, तो इस सीक्वेंस में डिके हो रहा है। अब इस हिसाब से आप राइट आंसर देख लो इसका, alpha beta beta alpha alpha के हिसाब से राइट आंसर थर्ड वाला, सही है, कोई कंफ्यूजन की गुंजाइश ही नहीं है इसके अंदर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आप देख रहे हो number of alpha and beta particle emitted in the conversion of, अब ये सिंगल स्टेप की रिएक्शन दे रखी है, इसमें हमें पता करना है कितने अल्फा और बीटा निकले। तो इसको करने का तरीका भी मैंने पहले भी बताया हुआ, फिर बता रहा हूं। 90 थोरियम 232 जा रहा है लेड 82 लेड 208 में, हमें नहीं पता कितने अल्फा, तो मान लेते हैं एक्स अल्फा, तो ट्वाइस एच ई फोर और वाई बीटा, बीटा हो गया माइनस वन ई जीरो, ठीक है। अब आप बैलेंसिंग कर लो, <coughs> चार्ज और mass number, mass number balance करें तो 232 बराबर 208 प्लस फोर एक्स और उधर तो जीरो हो जाएगा। यहां से हमारे पास ये आ गया, ये इधर चल गया, 12 में से 8 गया 4 और इधर बचा दो, 24 इक्वल्स टू फोर एक्स, एक्स की वैल्यू आ गई 6, यानी अल्फा पार्टिकल तो 6 निकलेंगे, ये तो फॉर श्योर है, ठीक है ना। अब बीटा की बारी, अब वो हम एटॉमिक नंबर बैलेंस कर लेते हैं, तो 90 बराबर 82 बराबर plus two x minus Y, X हम ऑलरेडी जानते हैं 6, उसको सब्स्टिट्यूट कर देंगे, ये इधर भेजते हैं, इधर 8 आ गया, 6 और 2 12 हो गया, माइनस वाई, वाई का वैल्यू हमारे पास 4 आ गया। तो 6 अल्फा और 4 बीटा पार्टिकल यहां पर निकल रहे हैं।
राइट आंसर हमारे पास सिक्स और फोर के हिसाब से फर्स्ट वाला हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से बैलेंसिंग में आपको दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है पेयर प्रोडक्शन और पेयर एनिलेशन, ठीक है ना। तो पहले हम बात करते हैं पेयर प्रोडक्शन की। तो यहाँ क्या है, गामा रेडिएशन फोटॉन जब एक हैवी न्यूक्लियस से जाकर के टकराता है, उस हैवी न्यूक्लियस की सेहत पे तो कुछ फर्क नहीं पड़ता है, तो मच्छर की तरह है, ठीक है ना। तो ये मच्छर की तरह उसको मारने की कोशिश करता है, जैसे ही इसको मारता है ये गामा रेडिएशन फोटॉन फट जाता है और ये एमिट करता है इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन पेयर, इसको बोलते हैं पेयर प्रोडक्शन। अच्छा, तो इस फोटॉन की मिनिमम एनर्जी कितनी होनी चाहिए, ये हम मास डिफेक्ट टेक्निक से निकालते हैं और ये मिनिमम एनर्जी आती है 1.02 एमईवी, यानी गामा रेडिएशन फोटॉन की जब एनर्जी 1.02 एमईवी होगी तो इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन निकलेंगे। अब सवाल इससे कम होगी तो क्या होगा, इससे कम होगी तो ये गामा रेडिएशन इस हैवी न्यूक्लियस में एब्जॉर्ब होगा और एक्साइटेशन हो सकता है, ठीक है ना, वो हमारा एटम वाला कंसेप्ट। और अगर इससे ज्यादा होगा तो क्या होगा, अगर गामा रेडिएशन फोटॉन की एनर्जी 1.02 एमईवी से ज्यादा होगी तो बाकी जो एक्सेस एनर्जी होगी, यानी जैसे सपोज कर लो 1.5 एमईवी की एनर्जी है तो एक्सेस हो गई 1.5 माइनस 1.0, तो बाकी जो एक्सेस एनर्जी है वो इन दोनों में बट जाती है आधी आधी in the form of kinetic energy. तो अगर काइनेटिक एनर्जी पूछे ईच पार्टिकल की, तो जो एक्सेस एनर्जी है मतलब गामा रेडिएशन की माइनस जो हमें मिनिमम एनर्जी चाहिए 1.02 डिवाइडेड बाय 2 कर दो, आधा आधा बंटवारा कर दो, ठीक है ना, जो बचा खुचा है उसका आधा आधा बंटवारा कर दो और अपना फ्री हो जाओ। तो ये इनकी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में मिल जाता है, सिंपल वे में मैंने आपको बता दिया। अब अब पेयर प्रोडक्शन की बात करते हैं, ये तो था पेयर प्रोडक्शन, पेयर एनिलेशन की बात करते हैं। एनिलेशन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन होते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में आते हैं, टकराते हैं, बड़ा का, ठीक है ना। अब जैसे ही ये टकराते हैं तो दो गामा रेडिएशन फोटॉन निकलते हैं। दो क्यों निकलते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये आ रहे हैं तो नेट मोमेंटम अगर आप चेक करोगे मास और वेलोसिटी दोनों की बराबर लेते हुए चल रहे हैं, आए टकराए, इनिशियल मोमेंटम जीरो है तो फाइनल भी तो जीरो होना चाहिए। ऐसा करने के लिए कितने गामा रेडिएशन फोटॉन निकले, दो, और अपोजिट डायरेक्ट एक निकला होता तो, तो इनिशियल मोमेंटम जीरो है, फाइनल जीरो नहीं, मोमेंटम कंजर्वेशन फेल हो जाता, ठीक है ना। तो दो गामा रेडिएशन फोटॉन यहाँ पर निकलते हैं मोमेंटम कंजर्वेशन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हुए। अब सेम एज इट इज, तो मिनिमम एनर्जी कितनी होनी चाहिए, 1.02 एमईवी, यही सेम फंडा चलता है। तो ये हमारा पेयर प्रोडक्शन और पेयर एनिहिलेशन का कंसेप्ट होता है। अब Numerical देखो, तो Numerical इस पे ये रहा, अब मेरे ख्याल से आप ऐसे उड़ा के कर सकते हो, ठीक है ना, अब आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। तो प्रॉब्लम ये कह रहा है फोटॉन ऑफ एनर्जी 1.12 एमईवी, तो हमने देख लिया 1.02 से ज्यादा है, इसका मतलब पेयर प्रोडक्शन होगा। Splits into electron <coughs> positron pair, velocity of electron, तो वेलोसिटी पूछ बैठा भाई, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी पूछता तो अच्छा रहता, वेलोसिटी पूछ डाला, कोई बात नहीं। तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन हमें निकालनी है इन पेयर प्रोडक्शन, तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन लिखो, तो ये हो जाएगा excess energy divided by 2। Excess energy हो गई 1.12 एमईवी ठीक है, minus one point zero two MeV divided by two. तो ये सारे डेटा हमारे टिप्स पे होने चाहिए, तब जाके ऐसे सवाल लगते हैं, वरना हम सोचते रह जाते हैं क्या करना है इसके अंदर। तो रिजल्ट जो बना ये बना 0.08 एमईवी, यही बचा 0.8 तो नहीं बचा, ये ये कितना बचा 0 और इधर 0.1, तो 0.1 डिवाइडेड बाय 2 एमईवी, सही है। तो इसको मैं बोल सकता हूं बेसिकली 1 बाय ट्वेंटी एमईवी। वैसे तो और मैं डिवाइड करके 0.05 लिख लेता, बट लिखना क्यों, हमें तो आगे भी सॉल्व करना है, हमें तो काइनेटिक एनर्जी में स्पीड निकाल के देनी है इसको। चलो सिंप्लीफाई करते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी को हमने डाला half mass of electron V square बराबर 1 बाय ट्वेंटी। अब एमईवी को तोड़ना पड़ेगा तो 10 की पावर 6, इलेक्ट्रॉन का चार्ज 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है, सारा कुछ आ गया इसके अंदर। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को डाल दो 9 इंटू 10 की पावर माइनस थर्टी वन, इतने से काम चल जाना है। तो we square का जो वैल्यू आ गया वो आ गया, चलो उसको 1.05 भी लिख लेते हैं, zero five into two divided by nine into ten की पावर माइनस थर्टी वन इंटू छह और तीन नौ, टेन की power minus thirteen into one point six. आप देख रहे हो कैलकुलेशन करनी पड़ेगी भाई, देखते हैं कितना आता है। आप भी, मैं भी कर रहा हूं, आप भी करोगे। तो ये आ जाएगा हमारा 0.1 और ये बन जाएगा 10 की पावर माइनस फोर्टीन इंटू वन पॉइंट six, ठीक है ना, डिवाइड इसको नाइन इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन। अब ये ऊपर जाता है तो ये ऊपर जाकर के बन जाएगा 10 की पावर 17, एक बिंदी कम कर दो तो we square की वैल्यू आ गई sixteen by nine into ten की पावर 16, सही है। अब अंडर रूट लेना बेहद आसान काम है, तो four by three into ten की पावर हमारे पास आ गया 8 मीटर पर सेकंड, जिसको हम लिख सकते हैं 1.33 इंटू टेन की पावर 8 मीटर पर सेकंड। ये स्पीड होगी इस निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की। खून भी गया सवाल, ठीक है ना। तो ये कैलकुलेशन में ऐसे ही परेशान करते हैं। तो राइट आंसर हमारे पास आ गया 1.33 इंटू टेन की पावर 8 मीटर पर सेकंड। मेरे ख्याल से अब आप पेयर प्रोडक्शन पेयर एनिहिलेशन में नहीं अटकोगे, इसका सीओपी जबरदस्त था। नेक्स्ट, अब आ जाते हैं अपने फेवरेट Radioactivity. देखो Radioactivity की दुनिया दो तीन फॉर्मूलों से चलती है, वो आपको आते हैं तो आप चल जाओगे, नहीं आती तो आप डिके कर जाओगे। तो Radioactivity की कहानी ऐसे, radioactivity first order disintegration follow करता है, केमिकल काइनेटिक्स में आपने पढ़ा ही होगा, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होती है Radioactivity की। तो कि वहां आप रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन लिखते हो या activity of a nuclear reaction, तो minus D N by D T को हम एक्टिविटी बोलते हैं, लैम्डा एन के बराबर होता है। अब एन जो होता है वो एक्सपोनेंशियली डिके करता है, ये एक्सपोनेंशियली डिके की इक्वेशन है। यहां पर अगर हम एन की जनरल वैल्यू निकालें तो ये वैल्यू निकालने के हमारे दो तरीके हैं, एक तो एक्सपोनेंशियल वाला फॉर्मूला, ठीक है ना, और दूसरा 2 की पावर एन, या एन को बोलते हैं नंबर ऑफ हाफ लाइफ, जो कि लिखने का तरीका होता है given time by half life. तो जब गिवन टाइम हाफ लाइफ के मल्टीपल में हो तो हम ये वाला यूज करते हैं, और जब यहाँ पर टाइम की वैल्यू चल रही हो 1 बाय लैम्डा, ये लैम्डा को हम बोलते हैं एवरेज टाइम, ठीक है ना, एवरेज टाइम ऑफ डिके। तो 1 बाय लैम्डा, 2 बाय लैम्डा, इस तरीके के एक्सपोनेंशियल चल रहे हो तो जनरली हम लोग ये वाला रिजल्ट यूज करते हैं। अच्छा, तो ज्यादातर 90% सवाल आपके इससे हो जाते हैं। अब बाकी बचे कुछ सवाल, तो 90% सवाल इससे हो जाते हैं, इससे हम बचे हुए न्यूक्लियाई निकाल सकते हैं। ध्यान रखना जब बचे हुए न्यूक्लियाई निकालने हैं तो ये बेस्ट फॉर्मूला होता है गिवन टाइम जब हाफ लाइफ के मल्टीपल में हो।
अब, अब यहाँ पर अगर हमें टाइम ही कैलकुलेट करना हो, तो अगर हमें टाइम कैलकुलेट करना होता है तो हम ये एक्सपोनेंशियल इक्वेशन सिंप्लीफाई करते हैं और अपना वो 2.3 by lambda log N naught by N आता है। इसको मॉडिफाई मैंने कर रखा है, कई बार पहले भी बताया। तो गिवन टाइम निकालने का हमने कुछ नहीं किया, लैम्डा को हमने 0.693 divided by T half put कर दिया। <coughs> तो यहाँ से मेरे पास बन गया लॉग 2 की base 10 into T half by log N naught by N. N naught हो गए ओरिजिनल न्यूक्लियाई, एन हो गए बचे हुए न्यूक्लियाई, ठीक है ना। अब वन पॉइंट ऑफ डिसइंटीग्रेशन से टू पॉइंट ऑफ डिसइंटीग्रेशन मतलब, मतलब टी वन वो समय है जहाँ एन वन न्यूक्लियाई, ये बचे हुए न्यूक्लियाई ध्यान रखना, ठीक है ना, वो देगा गए हुए, आपको लेने बचे हुए न्यूक्लियाई। तो N one T one time पर बचे, N two T two time पर बचे, तो T two minus T one का डिफरेंस कुछ नहीं, बस एन वन और एन टू डाल करके डिफरेंस ले लिया। तो ये हमारे पास इक्वेशन सेट हो गई और ये equation T two minus T one हो गई T half by log two log N one by N two. N one हो गए टी वन टाइम पे बचे हुए न्यूक्लियाई, एन टू हो गए टी टू टाइम पे, इस पे प्रॉब्लम है। अब मैंने आपको कहाँ बताया था, याद करूँ, इलेक्ट्रोस्टैटिक में नहीं, सीआर सर्किट में शायद बताया था कि जो भी एक्सपोनेंशियली डिके इक्वेशन होती है उसका log versus graph T graph हमेशा डिक्रीजिंग स्ट्रेट लाइन मिलता है, वहीं बताया था, ध्यान आ गया मेरे को। तो log n versus T graph हमारा डिक्रीजिंग स्ट्रेट लाइन रहता है। वैसे भी आप कुछ नहीं यार, लॉग ले लो दोनों तरफ उठा करके सिंप्लीफाई कर लो। तो log n versus T graph ये हमारा डिक्रीजिंग स्ट्रेट लाइन ग्राफ रहता है। ये ग्राफ डायरेक्ट एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। एक दो और फॉर्मूले, प्रोबेबिलिटी ऑफ डिके। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ डिके यानी इस पर्टिकुलर, क्योंकि Radioactivity स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है, तो वो ये नहीं कि अब फटा तब फटा, वो कभी फट सकता है। तो क्या प्रोबेबिलिटी है उसके डिके करने की, वो होता है N naught minus N by N naught, या फिर ऐसे बोलो एन की वैल्यू डाल करके one minus one by two की पावर एन, ठीक है ना। ये हो गया प्रोबेबिलिटी ऑफ डिके। अब प्रोबेबिलिटी ना डिके करने की क्या होगी, वन माइनस माइनस कर दो, वन बाय टू की पावर एन, प्रोबेबिलिटी डिके नहीं करने की होगी, ये करने की होगी। तो दोनों में से सोच समझ करके यूज करना कि कौन सा फॉर्मूला यूज करना है। तो ये था आपका Radioactivity का बेसिक कंसेप्ट। अब इसमें कार्बन डेटिंग प्रॉब्लम में सिखा दूँगा मैं आपको, कैसे दो न्यूक्लियाई हैंडल करते हैं प्रॉब्लम में सिखा दूँगा। तो च-, और इसी तरीके से आगे चल करके अब आपको फिजन फ्यूजन भी मिलेगा, उस पर भी Numerical है, ठीक है ना। चलो देखते हैं। तो अब आ जाते हैं Radioactivity के पहले प्रॉब्लम पर। ये प्रॉब्लम कह रहा है radioactive sample containing 600 radioactive atom. तो मान लो ये कोई रेडियो एक्टिव सैंपल है, इसमें रेडियो एक्टिव एटम के 600 आपको एटम्स दे रखे हैं। If half life period is 30 minute, इसका हाफ लाइफ हमें दे रखा है 30 मिनट, तो ये थोड़ा सा डेटा कलेक्शन इसमें करना होता है। The number of radioactive atom remaining, तो बचे हुए यानी एन निकालना है। अच्छा कितनी देर में, टाइम दे रखा है हमें 90 मिनट। तो ये हो गया बिल्कुल बेसिक सा प्रॉब्लम। आप देख लो गिवन टाइम हमारा हाफ लाइफ के मल्टीपल में है, तो हम इजीली एन बराबर N naught divided by two की पावर एन यूज करेंगे। सबसे पहले हम निकालेंगे नंबर ऑफ हाफ लाइफ, वो हो जाएगा 90 डिवाइडेड बाय 30 यानी आ जाएगा 3। तो बचे हुए न्यूक्लियाई हो जाएँगे N naught divided by three, uh, two की पावर 3, that means ये आ जाएगा एन नॉट बाय 8। तो इतने न्यूक्लियाई बचे। अब मान लो यहाँ प्रोबेबिलिटी ऑफ डिके निकालनी होती तो 1 माइनस वन बाई एट हो जाती, यानी seven by eight is the probability of decay. तो इस तरीके से आप सवालों को फटाफट से अटेम्प्ट कर सकते हो।
एन नॉट कितना दे रखा है, एन नॉट हमें 600 दे रखा है, तो 600 डिवाइडेड बाय 8 हम करेंगे, ये आ जाएगा 75। 75 न्यूक्लियाई बचेंगे 90 मिनट्स के बाद, सिंपल। तो राइट आंसर हमारा हो गया इसके अंदर फोर्थ वाला। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है टू रेडियो एक्टिव सबसे हमेशा फेवरेट रहा है मेरा, दो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई एक साथ हैंडल करते हैं, ठीक है ना। तो ये कह रहा है दो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई हैं, एक है एक्स एक है वाई, ठीक है ना। अब ये क्या क्या कह रहा है, containing equal number of atom, तो ओरिजिनल नंबर ऑफ एटम दोनों के बराबर है। ये हमेशा डेटा देख लो कितने एटम दे रखे हैं, कई बार अलग भी दे रखे होते हैं। ये कह रहा है their half life are 1 hour and 2 hour, तो इसकी हाफ लाइफ दे रखी है एक्स की 1 आवर, ठीक है ना, और वाई वाले की दे रखी है half life 2 hours, okay. Then the ratio of the rate of disintegration, rate of disintegration अपना वही minus D N by D T, उसका मैग्नीट्यूड लैम्डा एन के बराबर है। तो रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन, इसको हम एक्टिविटी भी बोलते हैं, तो एक्टिविटी ऑफ एक्स और activity of Y after 2 hours, यानी 2 घंटे के टाइम के बाद हमें गिवन टाइम दे रखा है 2 hour, which is the multiple of their half life, इनकी एक्टिविटी का रेशियो निकालना है। तो भाई एक्टिविटी का फॉर्मूला, एक्टिविटी का फॉर्मूला हो गया <coughs> लैम्डा इंटू एन, लैम्डा को हम अपना वही point six nine three by T half डाल देंगे, एन को हम एन नॉट बाई टू की पावर एन डाल देंगे, तो पहले पुट कर देते हैं, तो point six nine three into N naught divided by two की पावर एन, और साथ में इधर आ जाएगा T half, T half, okay. अब रेशियो लेंगे तो ये तो सेम है देखो दोनों का, तो कट जाना है, पॉइंट सिक्स नाइन थ्री भी कट जाएगा, ठीक है ना, तो बचेगा हमारा inverse ratio of T into two की पावर एन। तो मैं यहां पर लिख रहा हूं, तो activity of X by activity of Y, ये आ गया half life of Y into two की power N Y, half life of X into two की पावर एन एक्स। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, half life of, half life of Y 2 दे रखा है, हाफ लाइफ ऑफ एक्स हमें 1 दे रखा है। अब यहां पर number of half life of Y put करते हैं, given time divided by half life, ये थोड़ा सा केयरफुल रहना इन वैल्यूज को डालते वक्त, तो 2 की पावर 1 आ जाएगा। अब इधर हम 2 की पावर एन एक्स यानी number of half life of X निकालते हैं, तो given time by half life, तो ये आ जाएगा हमारे पास 2। तो फाइनली रिजल्ट देखो, ऊपर भी 4 नीचे भी 4, यानी ये रेशियो हमारा वन इज टू वन, यानी इनकी एक्टिविटी या रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन 2 घंटे बाद बराबर है, ठीक है ना। तो राइट आंसर हम देखें इस प्रॉब्लम का, तो ये हो जाएगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट आप देख रहे हो कार्बन डेटिंग का प्रॉब्लम आ गया। अब कार्बन डेटिंग टेक्निक में क्या होता है, पहले टेक्निक डिस्कस कर लेते हैं। सी ट्वेल्व सी फोर्टीन दो आइसोटोप होते हैं, ठीक है। लिविंग प्लांट के अंदर इनका रेशियो कांस्टेंट बना रहता है क्योंकि फोटोसिंथेसिस होती रहती है, कार्बन आता रहता है जाता रहता है। जब प्लांट, अ, खत्म हो जाता है, ठीक है ना, और हजारों सालों बाद उसको निकालते हैं तो कार्बन 14 डिके करता है, हमें उससे बचा हुआ कार्बन 14 का एक्टिविटी मिलता है। फिर हम अपना वही टी वाला फॉर्मूला यूज कर लेते हैं या हाफ लाइफ वाला यूज कर लेते हैं, वहां से हम टाइम निकाल लेते हैं। अब देखिए ये क्या कह रहा है, ये प्रॉब्लम कह रहा है Radioactive carbon 14 in wood sample decays with half life of 5700 years. तो हाफ लाइफ दे रखी है हमें 5700 years. Okay, the fraction of the radioactive carbon 14 that remains, बचा हुआ फ्रैक्शन निकालना है, यानी n by n naught निकालना है आफ्टर टाइम 17100। अब जरा गौर करो, ये 17157 का मल्टीपल है, 3 से मल्टीप्लाई कर दो यही आ जाएगा, ठीक है ना। अब बचा हुआ निकालना है तो हम तो n equals to n naught by two की पावर n use करेंगे, तो हमें टाइम निकालने के लिए और कुछ चीज की जरूरत ही नहीं, हमें फ्रैक्शन निकालना है बेसिकली। यहाँ पर अगर हमें ये दे रखा होता कि इनिशियल एक्टिविटी इतनी थी, फाइनल एक्टिविटी इतनी, टाइम बताओ, तो हम टाइम वाला फॉर्मूला यूज कर लेते, ठीक है ना। तो अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, n बाई एन नॉट का वैल्यू मेरे पास आ गया वन बाई टू की पावर n, ये हो गया this upon this which is 3, तो राइट आंसर आ गया वन इज टू एट। तो वन इज टू एट जो है ये बचेगा फ्रैक्शन आफ्टर 1700 ईयर्स, तो इस हिसाब से राइट आंसर हमारा थर्ड वाला हो जाएगा। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट कह रहा है, हाँ ये देखो सीक्वेंस वाला, ये जनरल कंसेप्ट होता है, कई बार आया हुआ है, मैंने आपके लिए रखा है ये सवाल। ये कह रहा है और radioactive sample can decay by two different process, तो दो अलग अलग प्रोसेस, ए मान लो बी में जा रहा है, ए मान लो सी में जा रहा है, दोनों के डिके कांस्टेंट अलग अलग, लैम्डा वन लैम्डा टू। ये कह रहा है half life of process one is this much, दूसरे का इतना, effective life of the radioactive sample, तो इफेक्टिव लाइफ निकालना है। तो क्या होगा, अगर हम ओवरऑल डिसइंटीग्रेशन का रेट लिखेंगे तो lambda n equals to lambda one n plus lambda two n हो जाएगा, ठीक है ना। एन इस इक्वेशन से कैंसिल हो गया, तो डिके कांस्टेंट की वैल्यू तो lambda one plus lambda two आ गई। अब डिके कांस्टेंट को point six nine three by T half डाल दो, तो वन बाई टी का value one by T one plus one by T two आ जाएगा। तो ये इसका सिंपल प्रोसीजर हो गया, जिसको हम लिख सकते हैं टी बराबर T one T two by T one plus T two. अब राइट आंसर आप ढूंढोगे तो इस हिसाब से ये तो नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, राइट आंसर हमारा सेकंड वाला है। नेक्स्ट पर चलते हैं। तो टी हाफ हमें twenty one, twenty मिनट दे रखा है। अब T two minus T one, अब टी टू कब का है, ये कह रहा है the approximate time interval between the time when two third of its decayed and one third of its decayed. तो टू थर्ड डिकेड बचा हुआ कितना है, वन थर्ड बचा हुआ है, तो और वन थर्ड बीन डिकेड तो बचा हुआ कितना है, टू थर्ड बचा हुआ है। तो खेल अब इस तरीके से हम इसमें टी टू टी वन का डिफरेंस निकाल सकते हैं। पहले इसमें चेक कर लेते हैं, when two third of it decayed and time T1 and one third of it been decayed. तो हम इसमें N1 N2 के वैल्यू सेट करते हैं और अपना स्टैंडर्ड रिजल्ट यूज कर लेते हैं। T2 minus T1 equals to T half by log 2 की base 10 into log of N1 divided by N2। तो ये हमारा रिजल्ट हो गया वन पॉइंट ऑफ डिसइंटीग्रेशन से अदर पॉइंट ऑफ डिसइंटीग्रेशन का। अब N1 यानी पहले वाले सिचुएशन में, ठीक है ना, कितना बचा हुआ है वो हमें देखना है। तो ऑब्वियसली पहले तो ये देख लो ये कौन सा टाइम है, टू थर्ड का टी टू टाइम है और वन थर्ड जो डिके कर रहा है उसका टी वन टाइम है। तो टी वन टाइम पर बचा हुआ न्यूक्लियाई हो गया टू थर्ड और टी टू टाइम पर बचा हुआ न्यूक्लियाई हो गया वन थर्ड। पुट करो, टी हाफ कितना है ट्वेंटी मिनट, इसको एज इट इज रहने दो। लॉग टू की बेस टेन Into log of N one की जगह मेरे पास आ गया टू थर्ड, एन टू की जगह मेरे पास आ गया वन थर्ड। ध्यान रखना हमेशा बचे हुए न्यूक्लियाई ही इसके अंदर पुट करे जाते हैं, खत्म हुए नहीं। तो लॉग टू लॉग टू भी कट जाएगा, आंसर आ जाएगा ट्वेंटी मिनट, यानी इनके बीच का टाइम गैप जो है वो ट्वेंटी मिनट है। तो राइट आंसर हमारा सेकंड वाला हो गया। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट आप देख रहे हो न्यूक्लियर रिएक्टर, थ्योरी बेस्ड है, इसके ऊपर पावर निकाल, पावर ऑफ न्यूक्लियर रिएक्टर के कुछ प्रॉब्लम्स मैंने आपके लिए रखे हैं। तो न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर क्या होता है, ये बेस्ड होता है फिजन रिएक्शन के ऊपर। ये कुछ कंसेप्चुअल इसमें से रखे हुए हैं, ठीक है ना। तो पॉइंट्स को हम लोग देखते जाएँगे। तो यहाँ पर क्या होता है, न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर यूरेनियम 235, पहले देखते हैं फ्यूल किसको यूज करते हैं। ये कह रहे हैं common fuel are uranium 238, enriched uranium 235 and plutonium and thorium. तो ये इसका फ्यूल होता है। अब इस फ्यूल को हम इसके अंदर डालते हैं, स्लो मूविंग न्यूट्रॉन इस पे टकराते हैं, तो ये अपना यूरेनियम जो होता है तीन फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन में, बेरियम और क्रिप्टन में ब्रेक होता है, ठीक है ना, और साथ में तीन फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन निकलते हैं। इन फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन को हम स्लो डाउन कराते हैं। स्लो डाउन कराने के लिए हम लोग यूज करते हैं मॉडरेटर। तो मॉडरेटर का फंक्शन होता है स्लो डाउन करना। मॉडरेटर में किस किस को यूज करते हैं, heavy water, graphite, beryllium and beryllium oxide. तो इसका सिर्फ और सिर्फ काम होता है न्यूट्रॉन, फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन को स्लो डाउन करना, एब्जॉर्ब करना नहीं। <coughs> तो ये होता है मॉडरेटर। नेक्स्ट आती है कंट्रोल रॉड्स। अब इनका क्या फंक्शन होता है, तो ये जो तीन न्यूट्रॉन निकले, अगर ये तीन और यूरेनियम से टकराएँगे तो थ्री के मल्टीपल में रिएक्शन चलती है, ठीक है ना। और हम इस रिएक्शन को बोलते हैं कि ये अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन है और इसका रिप्रोडक्शन फैक्टर ग्रेटर देन वन है। तो तीन में से दो न्यूट्रॉन हम एब्जॉर्ब करवा देते हैं तो एक ही बचता है। तो ऐसे में बोलते हैं रिप्रोडक्शन फैक्टर वन है और इसको हम बोलते हैं कि न्यूक्लियर रिएक्शन अब हमारी क्रिटिकल है, यानी इससे ज्यादा हमने कर दिए न्यूट्रॉन्स तो ये अनकंट्रोल्ड हो जाएगी। इससे कम रखे तो फिर न्यूक्लियर रिएक्टर जो हो जाएगा वो चलना बंद हो जाएगा, कुछ टाइम के बाद एनर्जी प्रोड्यूस करना बंद कर देगा। तो रिप्रोडक्शन फैक्टर के इक्वल्स टू वन क्रिटिकल को इंडिकेट करता है। के लेस देन वन पर हम ये बोलते हैं कि अब ये खत्म हो जाएगा न्यूक्लियर रिएक्टर, ये नहीं चलना, और के ग्रेटर देन वन में हम बोलते हैं कि ये अनकंट्रोल्ड हो गया, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब कराना होता है। एब्जॉर्ब के लिए हम लोग यूज करते हैं कंट्रोल रॉड। तो function of control rod is to absorb the neutron. Cadmium, boron and steel rod are used as control rod in nuclear reactor. तो ये पूछ लेते हैं एग्जाम्पल में कि किसको कंट्रोल रॉड की तरह यूज करना है, किसको मॉडरेटर की तरह यूज करना है, या इनका क्या काम है। अब, अब जो इसमें एनर्जी रिलीज होती है, <coughs> ठीक है ना, ये एनर्जी क्या होती है, जैसे यहाँ पर जो भी एनर्जी रिलीज हुई, इससे क्या करते हैं, वाटर से स्टीम बनाते हैं, स्टीम से हम टरबाइन को मूव कराते हैं। अब इसके अंदर बहुत ज्यादा टेम्परेचर ना हो जाए, इसको ठंडा करने के लिए हम लोग कूलेंट यूज करते हैं। कूलेंट के तौर पर तो कूलेंट का काम होता है एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी को एब्जॉर्ब करना, ठीक है ना। तो function of coolant is to keep the reactor temperature at low value so that there may not be any danger of heat damage due to reactor, ठीक है ना। तो एयर और carbon dioxide are used as gaseous coolant, water, organic liquid, helium, liquid sodium are used as liquid coolant. सबसे बेस्ट जो कूलेंट होता है वो लिक्विड सोडियम होता है। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीजें हैं जो रिएक्टर में हमें याद रखनी होती है। बहरहाल अब हम चलते हैं इसमें Power generated in nuclear reactor. तो अगर हमें पावर निकालनी है तो 92 यूरेनियम 235 का जब एक न्यूक्लियाई फिजन करता है तो 200 200 MeV की एनर्जी रिलीज होती है। तो एनर्जी रिलीज्ड पर फिजन का वैल्यू फिक्स्ड है 200 MeV, but examiner कई बार इसको चेंज कर देता है, हमारी गणित बिगाड़ देता है, तो जैसा भी होगा हम मैनेज कर लेंगे। अच्छा, पावर अगर हमें निकालनी है तो पावर हो जाता है एनर्जी पर यूनिट टाइम। अब मान लो एन न्यूक्लियाई फिजन कर रहे हैं तो एन बाई टी हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, ये कहलाएँगे number of fission per second, ठीक है ना। तो power equals to N E by T. कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सुनना। N by T is number of fission per second, okay. E be the energy released in each fission. तो हर फिजन में 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी रिलीज होती है। इसको जूल में कन्वर्ट कर लो क्योंकि इधर पावर हमें वॉट में दे रखी होगी, तो जूल में कन्वर्ट करें तो ये आ जाती है 3.2 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन जूल। वैसे मुश्किल नहीं है, आराम से आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो, तो ये रटने वाला टॉपिक नहीं है। आगे number of fission per second in a reactor of power 1 watt. अब क्या होता है, कई बार हमें दे देता है पावर जो है 1100 मेगावाट है, 1000 मेगावाट है, इतने मेगावाट है, तो क्विकली करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक वॉट अगर पावर जनरेट कर रहा है तो कितने न्यूक्लियाई पर सेकंड फिजन कर रहे होंगे वो निकाल लेते हैं। ये याद रख लो, इससे कैलकुलेशन में टाइम बच जाएगा। तो 3.125 into ten to the power 10 fission per second चाहिए होंगे जब एक वॉट का रिएक्टर बनाना होगा। आप जितने वॉट का भी बनाना है, 500 किलो वॉट का बनाना है या 1000 मेगावाट का बनाना है, बस उससे उठा करके इसको मल्टीप्लाई कर देना, दैट्स इट, गेम ओवर, ठीक है ना। तो अब आप उससे निकाल सकते हो कितने न्यूक्लियाई पर सेकंड फिजन करने चाहिए। ये छोटे मोटे क्वेश्चन के ऊपर है, अगर नहीं याद रखना छोड़ सकते हो। ओके, अब यहाँ पर क्या दे रखा है, if only X percent of the energy release, यानी हमें फ्रैक्शन दे रखा है कि ये सारी एनर्जी जो होती है वो 100% एफिशिएंसी नहीं है रिएक्टर की, एक्स परसेंट ही एनर्जी जो है वो यूटिलाइज हो रही है पावर के अंदर। तो हम क्या करेंगे, जो भी पावर है उसका सिर्फ और सिर्फ टोटल पावर का एक्स परसेंट ले लेंगे, that will be the power of nuclear reactor. इस पे भी सवाल है। ओके, अब यहाँ पर कई बार क्या होता है, इंस्टेड ऑफ गिविंग एनर्जी वो दे देता है हमें मास ऑफ यूरेनियम। तो जैसे कह देता है 1 ग्राम यूरेनियम है, अब बताओ कितनी पावर जनरेट होगी 1 ग्राम यूरेनियम में, ठीक है ना। तो इस सिचुएशन में हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हमें देखो क्या चाहिए, हमें नंबर ऑफ न्यूक्लियाई चाहिए, पर सेकंड कितना फिजन कर रहे हैं। तो मान लो वो बोलता है 1 ग्राम यूरेनियम हमने यूज करा फॉर, uh, 30 डेज, वैसे दैट ही एग्जांपल है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पता करेंगे 1 ग्राम यूरेनियम में कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है। मोल कंसेप्ट यूज करेंगे, mass by molar mass, number of nuclei divided by Avogadro number, Avogadro number इसमें चाहिए होगा। तो हमने क्या किया, यहाँ पर सबसे पहले कैलकुलेट कर ली नंबर ऑफ न्यूक्लियाई की वैल्यू। तो let's say that x gram uranium दे रखा है, तो एक्स बाय जो भी उसका एटॉमिक मास है ए ले लिया उसको, तो x by A into Avogadro number, ये हो गए total number of nuclei, into E by T कर दिया, यानी जितने टाइम में उसने इतने नंबर ऑफ न्यूक्लियाई यूज करने हो, हमारे पास पावर ऑफ रिएक्टर आ जाएगी। अब एफिशिएंसी अगर दे रखी है एफ परसेंट, तो एफ परसेंट से मल्टीप्लाई करेंगे, that will be the power, final power of nuclear reactor. तो ये कुल मिलाकर के न्यूक्लियर रिएक्टर की पावर निकालना प्रैक्टिस का खेल होता है, बिना प्रैक्टिस के आप इसे अच्छे से नहीं कर सकते।
अब फ्यूजन, अब फ्यूजन के अंदर क्या होता है, छोटे न्यूक्लियाई कंबाइन, अभी जस्ट मैंने बताया था बाइंडिंग एनर्जी कर्व में, फ्यूजन में छोटे न्यूक्लियाई कंबाइन करके एक हैवी न्यूक्लियस, हैवी मतलब मिड साइज न्यूक्लियस फॉर्म करते हैं। अब ये नहीं हाइड्रोजन हाइड्रोजन कंबाइन करके आप सोचो यूरेनियम बना है तो होना ही नहीं है, तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन कंबाइन किया तो हीलियम टाइप का बनेगा, उससे थोड़ा सा हैवी न्यूक्लियाई बनेगा। तो यही है बोल रहा है, the phenomena in which two lighter nuclei combine to form a heavier nucleus of mass less than total mass of the combining nuclei is called nuclear fission. Mass कम होता है इसलिए इस प्रोसेस में एनर्जी रिलीज होती है। आगे, This mass defect appears as energy at temperature of about 10 to the power 7 Kelvin, यानी बहुत हाई टेम्परेचर चाहिए होता है हमें फ्यूजन के लिए, इसलिए लैबोरेटरी में कराना पॉसिबल नहीं है। Next, light nuclei combine to give heavier nuclei, hence fusion reaction are, are called thermonuclear reaction. तो इन फ्यूजन रिएक्शंस को हम थर्मोन्यूक्लियर कहते हैं क्योंकि टेम्परेचर की कंडीशन को मीट कराना जरूरी है। आगे, तो ये सारा का सारा आपका एनसीईआरटी का पूरा पोर्शन है जो मैं कट करके आपके लिए रख रहा हूं। अब energy produced in single fission of 92 uranium 235 is larger than single fusion, ठीक है ना। तो सिंगल फिजन की जो एनर्जी है यूरेनियम की वो 200 एमईवी है, बट जो हाइड्रोजन वाली जो एनर्जी है वो काफी कम है, ठीक है ना, तकरीबन 7 पॉइंट के आसपास होती है, अ, 7 या 9, मेरे को भी एग्जैक्ट ध्यान नहीं, एनसीईआरटी में देख लेना आप, ठीक है ना। तो इतनी होती है, बट वो यूरेनियम वाली फिजन पर फिजन की ज्यादा है, हाइड्रोजन वाली कम, फिर भी इसमें इतनी एनर्जी, क्योंकि यहाँ नंबर ऑफ न्यूक्लियाई बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है ना। तो उस वजह से कलेक्टिव जो एनर्जी निकलती है वो फिजन वाले से बहुत ज्यादा निकलती है। तो आगे ये बोल रहा है, but fusion produces more energy than fission per nucleon. In fission 0.09% of mass is converted into energy. In fusion इतना परसेंट ऑफ मास इज कन्वर्टेड, तो मास डिफेक्ट देख लो आप, फ्यूजन का ज्यादा है फिजन का कम है, इसलिए इसके अंदर ज्यादा amount of energy total release होती है। तो ये पूरा का पूरा खेल हमारा फिजन और फ्यूजन का था। अब हम प्रॉब्लम पर आ जाते हैं। तो प्रॉब्लम आप देख रहे हो, रिएक्टर का आपके सामने प्रॉब्लम है। ये कह रहा है the energy released by the fission of 1 gram, वही कहानी है पूरी मास के हिसाब से ही मैं चल रहा हूं, uranium 235 in joule, given that the energy released per fission is इतना, ठीक है ना, और हमें इसमें टोटल एनर्जी रिलीज निकालनी है कि 1 ग्राम ऑफ यूरेनियम कितना करेगा। फिर अगर पावर निकालनी है तो आगे आपको मैंने बता ही रखा है, अपना जनरल कंसेप्ट पावर भी मैं बता दूंगा। चलो, तो इसमें हमें मास ऑफ यूरेनियम पता है विच इज 1 ग्राम। तो हम सबसे पहले नंबर ऑफ न्यूक्लियाई निकालेंगे, X by A times Avogadro number. तो एक्स की वैल्यू हो गई 1 ग्राम, मास हो गया अपना कितना, कहां गया यूरेनियम कौन सा 235, ठीक है, और टाइम्स हमारे पास एवोगैड्रो नंबर 6 इंटू टेन की पावर 23 आ गया। इसको मैंने एज इट इज लिख दिया, अभी सॉल्व नहीं करेंगे, लास्ट में करते हैं। तो हमारे पास नंबर ऑफ न्यूक्लियाई आ गए। अब हमें निकालना है एनर्जी रिलीज्ड पर फिजन, ये दे रखी है, तो एनर्जी इतने ग्राम में कितनी रिलीज होगी। तो एक फिजन में जो एनर्जी रिलीज होती है 1 फिजन, और एनर्जी का आंसर किसमें निकाल करके देना है, <coughs> इन जूल में।
तो एक फिजन में जो एनर्जी आ गई वो आ गई 200 इंटू टेन की पावर सिक्स इंटू इलेक्ट्रॉन का चार्ज टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल। आप देख रहे हो ये पूरा हमने सिंप्लीफाई कर लिया इसको, ठीक है। तो अब इसको मैं सिंप्लीफाई करूं तो ये आ जाएगा तकरीबन 3.2 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन जूल। तो इतनी एनर्जी एक फिजन में जूल में रिलीज होगी जब 92 यूरेनियम 235 का एक न्यूक्लियाई फिजन करेगा। ओके, अब इतने total number of nuclei fission करेंगे तो कितनी एनर्जी रिलीज होगी? तो टोटल एनर्जी रिलीज अगर मैं निकालूं तो टोटल एनर्जी की वैल्यू हो जाएगी N into energy per fission, ठीक है। अब एन की वैल्यू हमारे पास अवेलेबल है वन बाई टू थर्टी फाइव, तो कैलकुलेटिव है, यानी कंसेप्ट वाइज तो आसान है, मोल वगैरह ही लग रहा है, कोई खास कंसेप्ट नहीं है, बट कैलकुलेशन वाइज काफी लंबा सवाल चला जाता है। Into three point two times ten की पावर माइनस इलेवन। तो रिजल्ट सिंप्लीफाई करूं तो ये सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स जा एटीन और one nineteen, nineteen point two divided by two thirty five into ten की पावर ये कितना बच रहा है मेरे पास, ये आ रहा है तकरीबन ट्वेल्व, ठीक है ना, ट्वेल्व ही आ रहा है। अब इसको और सिंप्लीफाई करूं तो इसको लिख रहा हूं मैं one nine two zero divided by two thirty five into ten की पावर टेन और आंसर ये जूल में चल रहा है, सही है। अब 235 और इसको मैं डिवाइड करूं तो एट टू जा सिक्सटीन, यानी तकरीबन एट पॉइंट से समथिंग कुछ आंसर आएगा। अब एट पॉइंट में दिख रहा है क्या? अरे यार इसने तो ऐसी तैसी कर रखी है, एट पॉइंट में तो सारे ही आंसर दे रखे हैं, खेल करा, बट टेन की पावर टेन है, इससे हम फायदा उठा सकते हैं। एट ट्वेल्व फोर्टीन यही आंसर है, तो क्यों बेकार में माथा खराब करना। Two zero two into ten की पावर टेन जूल, इतनी एनर्जी रिलीज होगी एक ग्राम यूरेनियम के फिजन में, ठीक है ना। अब वो कहता है पावर ऑफ रिएक्टर बताओ, हम कहते हैं बिल्कुल बताते हैं। ये बताओ एक ग्राम कितने समय में यूज करना है? वो कह रहा है एक ग्राम यूज करना है हमें एक घंटे में, ठीक है ना। तो पावर कितनी होगी, तो डिवाइडेड बाय टाइम कर देंगे, टाइम को हम एक घंटे से सेकंड में, यानी हम उसको थर्टी सिक्स हंड्रेड पुट करेंगे, हमारे पास वॉट में पावर आ जाएगी। कहता है एक महीने में यूज करना है तो महीने भर का डाल दो, थर्टी इंटू अपना थर्टी सिक्स हंड्रेड, एक साल में यूज करना है, कैलकुलेशन और बढ़ जाएगी, ठीक है ना, बोलना आसान है, कैलकुलेशन में और नानी आ जाएगी, ठीक है ना। एक साल में यूज करना है तो हम इसको थ्री सिक्सटी फाइव इंटू अपना, अ, eight six four double zero put कर देंगे, ठीक है ना, वहां से हमारे पास ये जनरेट हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से आप अच्छी तरह समझ गए, ये वन मंथ के लिए thirty into thirty six hundred into twenty four करना पड़ेगा। तो ये छोटा सा एक मॉडिफिकेशन था। तो अब आप इससे पावर ऑफ न्यूक्लियर रिएक्टर निकाल सकते हो। अगर मान लो परसेंटेज दे रखा हो तो परसेंटेज पुट कर लो इसके अंदर कि इसकी एफिशिएंसी जो है वो फिफ्टी परसेंट ही है, तो जो टोटल निकल रही है एनर्जी उसको सिर्फ फिफ्टी परसेंट अब यूटिलाइज करेंगे। तो ये बेसिस होता है जिससे आप पावर ऑफ न्यूक्लियर रिएक्टर के सवाल कर सकते हो। नेक्स्ट, अब एक और सवाल आपको दिख रहा है, ये आपको दिख रहा है फ्यूजन, अ, फ्यूजन का सवाल। तो ये कह रहे हैं nuclear fusion one gram hydrogen is converted into point nine nine three gram, तो हमें यहां से मास डिफेक्ट मिल जाएगा, ठीक है ना, अपना काम बन जाएगा यहाँ पे। If the efficiency of the generator, efficiency भी दे रखी है पूरी की पूरी, then energy obtained in kilowatt hour, तो कह रहा है जूल में नहीं भाई किलोवाट आवर में एनर्जी बता दो। तो बिल्कुल पहले हम डेल्टा एम लिखते हैं, इसकी वैल्यू होगी one minus point nine nine three, तो ये आ जाएगा seven zero zero, zero point zero zero seven gram. इतना मास डिफेक्ट हमारे पास आ गया। अब हम इससे एनर्जी निकालेंगे कैसे, तो एनर्जी निकालने के लिए हम जूल में ही निकालनी है, तो delta M into C square कर लेंगे बेस्ट। डेल्टा एम को केजी में लिख लो तो सेवन इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स के जी हो गया, C square nine into ten की पावर टेन के पावर सिक्सटीन हो गया। अब ये एनर्जी जूल में आ गई, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री इंटू टेन की पावर टेन जूल, इतनी एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक है ना, जब one gram uranium point nine nine three gram में बच रहा है, सही है। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालनी है किलोवाट आवर में। अब किलोवाट आवर में क्या करना पड़ेगा, किलो और आर से डिवाइड करना पड़ेगा। किलो हो गया टेन की पावर थ्री और थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये तीन और दो पांच इसमें से उड़ा दो, तो sixty three divided by thirty six into ये आ जा रहा है हमारे पास टेन की पावर कितना बच रहा है फाइव, ठीक है ना। अब <coughs> थर्टी सिक्स और सिक्सटी थ्री, अब देखो ये नाइन से तो डिविजिबल, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो अगर मैं डिवाइड करूं तो ये आ जाएगा वन पॉइंट सेवन इंटू टेन की पावर फाइव किलो वाट आवर पर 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 कोई आंसर नहीं दिख रहा, क्यों? क्योंकि एफिशिएंसी फाइव परसेंट है। तो अब अगर हमें एनर्जी चाहिए तो फाइव परसेंट ऑफ, ठीक है ना, वन पॉइंट सेवन इंटू टेन की पावर फाइव किलो वाट आवर, अब हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा और ये तकरीबन आ जाएगा एट पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थ्री किलो वाट आवर। देखें इसके आसपास का आंसर कौन सा है, तो एट पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थ्री तो सेवन फाइव आ रहा है, ठीक है, हमने राउंड ऑफ में ले रखा है, कोई दिक्कत नहीं। तो राइट आंसर हमारा इसके अंदर फर्स्ट वाला मैच कर रहा है। तो मेरे ख्याल से अब आप एनर्जी आराम से निकाल सकते हो अगर आपको परसेंटेज एफिशिएंसी दे रखी हो। नेक्स्ट, अब ये न्यूक्लियाई के अंदर हमने सारी चीजें कवर कर ली। अब आपका टास्क है लेक्चर नोट से प्रॉब्लम प्रैक्टिस कर लो, जो KTS के लेक्चर नोट है वहां फिर डिफरेंट प्रॉब्लम मिल जाएंगे। मास्टर शीट लगा लो इसकी, ठीक है ना, ताकि बिल्कुल परफेक्ट हो जाओ। और टेस्ट के जो आइटम है न्यूक्लियाई का टेस्ट है उससे प्रॉब्लम प्रैक्टिस कर लो, ठीक है ना। इतना कर लिया, मॉडर्न फिजिक्स का सवाल आपका गलत नहीं होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.